सुकेश चंद्रशेखर का एलजी को तीसरा लेटर जेल में अपनी जान को बताया खत्रा जाने सुकेश को कौन दे रहा है धमकी दिली की जेल में बंद महाठग सुकेश चंद्रशेखर ने तीसरा लेटर बंब फोड़ कर एक बार फिर से संसनी फैला दी है अपनी तीसरे लेटर में सुकेश ने एक बार फिर दिली के स्वास्ते मंतरी सतेंद्र जेल जेल डीजी संदीप गोयल पर गंभीर आरोप लगाते हुए उनसे अपनी जान को खत्रा बताया है सुकेश का आरोप है कि जेन और गोयल की तरफ से उसे लगातार धम क्या मिल रही है महा ठग कायल जी को लिखा गया ये तीसरा लेटर है पहले दो पत्रों में भी केजिवल सरकार में मंतरी सतेंद्र जेन और जेल डीजी संदीप गोयल पर गंभीर आरोप लगाये गये थे महीं इस बार भी दिली के उपरा जिपाल विने सकसेना को लिखे बत्र में सुकेश चंदर शेकर ने दावा किया कि पत्र लिखने के बाद सतेंद्र जेन और संदीप गोयल की तरफ से लगातर उसे धम क्या मिल रही है उसने कहा कि जेल में उसकी जान को खत रहा है आपको बता दिए सुकेश चंदर शेकर ने लजी विने सकसेना को तीसरी बार लेटर लिखा है उसने पत्र में पैसे के लेंदेन को लेकर आम आदमी पार्टी पर आरोप लगाये थे इन चिठियों में उसने सतेंद्र जैन और संदीप गोयल पर भी प्रोटेक्शन मनी लेने का आरोप लगाया है सुकेश ने अब इस पूरे मामले की CBI जांच की मांग की है इसे पहले के पत्र में सुकेश ने दिली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल से पूछा था कि अगर मैं सबसे बड़ा ठग हूँ तो फिर आपने मुझसे 50 करोड रुपए क्यों लिये आपने मुझे और कारोबारियों को पार्टी के साथ जोड कर 500 करोड रुपए जुटाने के लिए क्यों कहा था सुकेश ने केजरिवाल से पूछा था कि मुझे करनाटक में पार्टी में बड़ा पद देने का ओफर क्यों दिया गया इतना इने सुकेश ने अपने तीन पन्नों के चिठी में आरोप लगाया था कि केजरिवाल और सतींद्र जैन के खिलाफ लिखे गई चिठी के बाद मुझे तिहार जेल के पूर्व डीजी और प्रिशासन धम क्या दे रहा है लेकिन मैं केजरिवाल और उनके मंत्री सतींद्र जैन के प्रिशासन से टरने वाला नहीं हूँ सुकेश ने दावा किया कि जो जानकारियां उन्होंने दी है वो पूरी तरह से सही है सुकेश ने उपराजिपाल विने सकसेना को लिखे पत्र में आरोप लगाया था कि सतेंद्र जैन ने 2019 में जेल में उसकी सुरक्षा की एविज में 10 करोर रुपे की उगाही की थी उसने आरोप लगाया कि उपराजिपार को लिखे पत्र के सावजनिक होने के बाद सतेंद्र जैन ने तिहार के पूर्व डीजी के साथ मिलकर उसे धमकी दी दी चंदर शेखर ने आरोप लगाया कि केजरिवाल ने उसे अपनी पार्टी के लिए 500 करोर रुपे का योगदान करने के लिए 20 से ज्यादा लोगों को लाने के लिए कहा था इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बनी रहें वन इंडिया हिंदी के साथ